नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बाढ़ आई तो त्राहिमाम की स्थिति हो गई। दिल्ली सरकार के सारे विभागों के हाथ-पांव फूल गए। हालात को संभालने के लिए NDRF, सेना और नौसेना को उतारना पड़ा। जाहिर है इस सबसे दिल्ली सरकार के दावों की कलई खुली तो आम आदमी पार्टी के लिए अपनी इज्जत बचाने की चुनौती खड़ी हो गई। आम आदमी पार्टी ने न आव देखा न ताव और आरोप मढ़ दिया कि दिल्ली में आपदा प्राकृतिक नहीं बल्कि प्रायोजित है। दिल्ली सरकार ने आरोप लगाया कि हरियाणा ने यमुना में जानबूझकर पानी छोड़ा है, तो दूसरी ओर हरियाणा सरकार का कहना है कि हमें दिल्ली सरकार की समझ पर तरस आता है क्योंकि हमारे पास कोई बांध नहीं बल्कि बैराज है। दोनों सरकारों के बीच क्या आरोप-प्रत्यारोप चल रहे हैं, इस पर आपको विस्तार से उनके बयान सुनाएंगे, लेकिन जरा पहले दिल्ली के वर्तमान हालात से आपको अवगत करा देते हैं। दिल्ली में उफान पर बह रही यमुना नदी में शनिवार सुबह जलस्तर घटना शुरू हो गया है, लेकिन यह कुछ सेंटीमीटर प्रति घंटे की गति से ही कम हो रहा है। यमुना नदी के तेज बहाव के कारण इंद्रप्रस्थ के पास क्षतिग्रस्त हुए जल रेगुलेटर की मरम्मत का काम पूरा कर लिया गया है और दिल्ली यातायात पुलिस ने शांतिवन से गीता कॉलोनी तक रिंग रोड के दोनों कैरिजवे पर कार, ऑटो रिक्शा और अन्य हल्के वाहनों की आवाजाही की अनुमति दे दी है। यातायात पुलिस विभाग ने ट्वीट किया कि शांतिवन से राजघाट और आईएसबीटी की ओर जाने वाली सड़क अभी भी बंद है। उधर दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने यमुना पुल पर मेट्रो ट्रेन पर लगाया गया गति प्रतिबंध नदी के जलस्तर में गिरावट आने के बाद हटा दिया है। डीएमआरसी ने ट्वीट किया है, यमुना पर मेट्रो पुल पार करते समय ट्रेन पर लगाया गया गति प्रतिबंध हटा दिया गया है। सभी ट्रेन अब सामान्य रफ्तार से चल रही हैं। इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि यमुना नदी में जलस्तर धीरे धीरे घट रहा है और अगर भारी बारिश नहीं हुई तो हालात जल्द सामान्य हो जाएंगे। हम आपको बता दें कि राष्ट्रीय राजधानी में अब भी कई इलाके जलमग्न हैं। मुख्यमंत्री ने लोगों को जलमग्न इलाकों में जाने से बचने की सलाह दी है। उन्होंने दिल्ली के शांतिवन इलाके में बाढ़ के पानी में खेल रहे बच्चों का वीडियो ट्वीट करते हुए कहा, मैं सबसे अपील करता हूं कि ऐसा ना करें, यह जानलेवा हो सकता है। केजरीवाल ने बताया कि वजीराबाद और चंद्रावल में जल शोधन संयंत्र रविवार तक फिर से काम करना शुरू कर देंगे। उन्होंने कहा, एहतियात बरतें और एक दूसरे की मदद करें। दूसरी ओर दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी और आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सदस्य संजय सिंह ने हरियाणा सरकार पर निशाना साधते हुए आरोप लगाया है कि Hathiniकुंड बैराज से पानी छोड़े जाने के कारण दिल्ली में बाढ़ आई है। आम आदमी पार्टी के आरोपों पर हरियाणा सरकार की प्रतिक्रिया भी आई है। हरियाणा सरकार ने कहा है कि केजरीवाल सरकार लोगों के बीच भ्रम फैलाने का काम कर रही है।
देखिए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। ये बहुत बड़ा सवाल है कि दिल्ली में जब बाढ़ आ रही थी, जब इतनी विकट परिस्थिति थी, तो सारा पानी सिर्फ दिल्ली के लिए क्यों छोड़ा जा रहा था?
आप Hathnikund बैराज के तीन दिन के सारे वाटर लॉग निकाल के देखिए तो ये नजर आता है कि जो पानी यूपी जाता है, जो पानी हरियाणा जाता है, जिन कनाल्स में जाता है, उनमें एक बूंद पानी भी नहीं छोड़ा गया, सारा पानी दिल्ली की तरफ छोड़ा गया। तो ये तो सवाल बनता ही है कि दिल्ली वालों से ऐसी क्या दुश्मनी, क्यों कुछ पानी हरियाणा में और यूपी में नहीं छोड़ा जा सकता था? हम मानते हैं वो कनाल्स हैं, हम मानते हैं उनकी कैपेसिटी कम है, लेकिन अगर वहां पे पानी छोड़ा जाता तो खेतों में पानी जाता, ज्यादा से ज्यादा खेतों में फ्लडिंग होती। लेकिन दिल्ली में पानी छोड़ने से जहां पे इतनी घनी आबादी है तो बहुत यहाँ पे एक बहुत बड़ी मात्रा में लोगों को जान माल का खतरा हो गया। बीस पच्चीस हजार लोग, पच्चीस हजार लोग इवैक्यूएट हुए, बीस इक्कीस हजार लोग आज रिलीफ कैंप्स में रह रहे हैं। तो ये तो एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब देना पड़ेगा हरियाणा को कि क्यों सारा पानी दिल्ली छोड़ा जा रहा था, क्यों यूपी और हरियाणा में नहीं छोड़ा जा रहा था, और क्या अगर वहां पे पानी छोड़ा जाता तो क्या दिल्ली में जो बाढ़ आई है क्या उसको अवॉइड किया जा सकता था? इस पे तो जरूर जांच होनी चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ है।
पिछले छह दिन से दिल्ली में बारिश नहीं हो रही है, बावजूद इसके दिल्ली को बाढ़ की एकदम प्राकृतिक आपदा में झोंक दिया गया। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि ये प्राकृतिक आपदा नहीं है, दिल्ली के लिए ये प्रायोजित आपदा है। भारतीय जनता पार्टी ने, मोदी सरकार ने गहरी साजिश रच के दिल्ली को बाढ़ में झोंका है। ये काम किया इन्होंने। और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि 9 तारीख से लेकर 13 तारीख तक लगातार सारा का सारा पानी दिल्ली की ओर छोड़ा गया। ईस्टर्न और वेस्टर्न कैनाल में पानी नहीं छोड़ा गया। जब हमने मुद्दा उठाया तो 13 तारीख को वेस्टर्न कैनाल में पानी छोड़ा गया और 14 तारीख को कल ईस्टर्न कैनाल में पानी छोड़ा गया। फिर क्या कह रहे हैं ये लोग? कह रहे हैं साहब नहरें कमजोर होती हैं, उसमें पानी नहीं छोड़ा जा सकता। तो आप बताइए कि जब आपने 9 से 13 तक पानी नहीं छोड़ा तो 13 तारीख तक जब हमने मुद्दा उठाया तो तुरंत वो नहरें मजबूत हो गईं, तुरंत आपने पानी छोड़ दिया। जो, जो नहरें 13 तारीख तक कमजोर थीं वो 14 तारीख को मजबूत हो गईं, तुरंत पानी छोड़ दिया आपने। तो सीधे सीधे इन लोगों के खिलाफ ये एक आपराधिक कृत्य है, इनके खिलाफ मुकदमा होना चाहिए, इसकी जांच होनी चाहिए गहनता से। ये तो सुप्रीम कोर्ट डुबाने की फिराक में थे, ये तो सुप्रीम कोर्ट डुबा देते। अगर हम लोग नहीं जागते, क्या ये जिम्मेदारी बीजेपी के सात सांसदों की नहीं है? उनको ये मुद्दा नहीं उठाना चाहिए था कि सारा पानी आप दिल्ली में क्यों छोड़ रहे हैं? उनको बीजेपी के लोगों को वोट नहीं दिया दिल्ली की जनता ने। तो इसलिए राजनीति करो, इतनी घटिया और गंदी राजनीति मत करो।
आप सोचिए कि कह रहे हैं साहब सेंट्रल वाटर कमीशन की गाइडलाइन है, क्या गाइडलाइन है भाई? ओवर कैपेसिटी पानी ईस्टर्न कैनाल में नहीं जाएगा, ओवर कैपेसिटी पानी वेस्टर्न कैनाल में नहीं जाएगा, ओवर कैपेसिटी पानी चाहे चाहे जितना मन हो आप दिल्ली की तरफ भेज दोगे, ऐसा कहीं लिखा है क्या?
ये बड़ी अफसोसनाक बात है कि अगर मुख्यमंत्री को इतना भी पता नहीं है कि यहाँ पे कोई बांध नहीं है, बल्कि यहाँ पे एक बैराज है और उस बैराज में दिल्ली सरकार भी हिस्सेदार है, केवल हम नहीं है, वो उत्तर प्रदेश का भी, हिमाचल का भी, हरियाणा का भी, दिल्ली का भी, राजस्थान का भी इकट्ठा बैराज है। और ये केवल पानी को डिवाइड करने वाली बैराज पानी को डिवाइड करता है। तो यहाँ पानी रोकने का कोई साधन है ही नहीं बिल्कुल भी। हम पाँच मिनट के लिए भी पानी नहीं रोक सकते यहाँ किसी भी तरीके से। अगर पाँच मिनट में पानी रोक देंगे तो ये धराशायी हो जाएगा, ये बचने का ही नहीं यहाँ। तो ये तो सामान्य परिस्थितियों में पानी बांटने का है। और जब फ्लड आता है ज़्यादा तो उसमें पहले हम सत्तर हज़ार पे जो था वो उसके अपनी दोनों साइड के गेट बंद कर देते, हरियाणा का पानी बंद कर देते हैं और यूपी का पानी बंद कर देते हैं, तो उसको जमुना में छोड़ देते हैं। अब हम एक लाख तक उसको लेके जाते हैं, अगर एक लाख पानी आता है तो हम दोनों साइड का बंद कर देते हैं, जमुना में छोड़ देते हैं। दूसरी बात ये समझने की बात है, हमारी साइड में जो है वो नहर है और यूपी की साइड में जो है वो भी नहर है, और पानी जो छोड़ा जा रहा है वो जमुना में है। जमुना कोई दिल्ली सरकार की बनाई ही नहीं है, ये तो पहली बनी बनाई कभी पता नहीं कब से, हज़ार साल से, दस हज़ार साल से, कब से बनी कब से नहीं, ये चल, चलने वाला दरिया है। लेकिन बाद में जब सरकारें आई तो सरकारों ने देखा कि ये पानी जो जाने वाला ऐसा है, इसको रोक के हम अगर डिवाइड कर लें तो एग्रीकल्चर के काम आएगा, तो उसके लिए ये कहीं बांध बने, कहीं बैराज बने, तो उसके लिए बने, तो ये बैराज उसके लिए बना है। अगर पानी ज़्यादा आएगा तो स्वाभाविक ही है कि वो जमुना में ही छोड़ा जाएगा, ना कि नहरों में छोड़ा जाएगा। अगर आप नहरों में छोड़ दोगे तो वो तो उल्टा नुकसान कर देगा फायदे की बजाय। तो क्योंकि जमुना बड़ा दरिया है तो उसी में छूटेगा। और मैं समझता हूँ कि केवल और केवल ये गलतफहमी पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं और जानबूझ के लोगों में गलतफहमी पैदा करने की कोशिश कर ले, चाहे माननीय मुख्यमंत्री जी हैं और चाहे उनके मंत्री हैं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।